अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel Zayka India. आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं बहुत ही फेमस स्ट्रीट स्टाइल chana chaat की रेसिपी। काले चने की ये चाट बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी होती है और इसे बहुत ईजिली आप अपने किचन में बना सकते हैं। बहुत ही कम टाइम में और बहुत कम मेहनत के साथ तैयार होने वाली ये रेसिपी झटपट से तैयार हो जाती है। तो आइए देख लेते हैं हमने इसे किस तरह से बनाया है। चटपटी chana chat बनाने के लिए हमने एक कप यानी 250 ग्राम काले चनों को अच्छे से वॉश करने के बाद रात भर के लिए पानी में भिगो कर रख दिया था। आप इन्हें पाँच से छः घंटे के लिए भी पानी में भिगो कर रख सकते हैं। रात भर भीगने पर ये देखिए इस तरह से फूल गए हैं। ये तो आप सभी जानते हैं कि भीगे हुए काले चने खाना हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इन चनों में बहुत ज़्यादा आयरन होने की वजह से ये हमारे शरीर में आयरन की कमी को पूरा करते हैं। अब इन भीगे हुए चनों को पानी के साथ ही हम कुकर में ट्रांसफ़र कर लेंगे क्योंकि हमें इन्हें बॉयल करना है। एक से डेढ़ गिलास तक पानी होना चाहिए इन्हें बॉयल करने के लिए। अब हम इसमें एक टेबल स्पून नमक भी डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब कुकर को कवर करने के बाद इसमें तीन से चार सीटी लगाएँगे या फिर चनों को अच्छे से गल जाने तक बॉयल कर लेंगे। जब तक चने बॉयल हो रहे हैं तब तक हम चनों में जाने वाला मसाला तैयार कर लेंगे। अब एक बाउल ले लेंगे और इसमें कुछ पाउडर मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच यानी एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, आधा टीस्पून काली मिर्च, एक टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, एक टीस्पून गरम मसाला, एक टीस्पून चाट मसाला, एक टीस्पून काला नमक। अब इन सब मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक मसाले आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा करना चाहें तो कर सकते हैं। अब इन सब मसालों में वन फोर्थ कप यानी तीन से चार टेबल स्पून पानी डालकर अच्छे से मिक्स करके एक पेस्ट बना लेंगे। और अब इन मसालों को एक साइड में रख देंगे और अब हम चनों को चेक कर लेंगे। अब कुकर का प्रेशर रिलीज़ होने के बाद कुकर को खोलकर चनों को देख लेते हैं। चनों में चम्मच चलाएँगे। ये देखिए चनों में पानी बिल्कुल नहीं है और अगर आपके चनों में पानी हो तो आप फ्लेम को हाई करके चनों का पानी सुखा लीजिए। इस तरह से चनों की चाट बहुत ही टेस्टी बनती है। अब एक चने को हाथ से दबाकर देखेंगे। ये देखिए चने अच्छी तरह से गल गए हैं। अब हम इन्हें एक साइड में रख देंगे। अब एक कढ़ाई या पैन गैस पर रखेंगे और उसमें डालेंगे दो टेबल स्पून ऑलिव ऑयल। इस चाट को हम ऑलिव ऑयल में बना रहे हैं, आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। अब ऑयल के गर्म होने पर हम इसमें डालेंगे आधा टीस्पून ज़ीरा, वन फोर्थ टी स्पून हींग और दो इंच का अदरक का टुकड़ा बारीक कटा हुआ। इस चाट में अदरक का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है, इसलिए हमने यहाँ पर अदरक ऐड किया है। अब हींग, ज़ीरे और अदरक को एक मिनट के लिए लो फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे।
अब एक मिनट के बाद अदरक में से अच्छी सी खुशबू आने लगी है, हींग और ज़ीरा भी फ्राई हो गए हैं। अब हम इसमें वही मसाले का पेस्ट जो हमने रेडी करके रखा था वो डाल देंगे और इस मसाले को ऑयल में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और अब मसाले को भूनने के लिए दो से तीन टेबलस्पून पानी मसाले के बाउल में हिलाकर डाल देंगे। और अब अच्छी तरह से चम्मच चलाते हुए मसाले को ऑयल सेपरेट होने तक भून लेंगे। दो मिनट तक हमने मसाले को भून लिया है। आप देख सकते हैं मसाले में से ऑयल अलग होने लगा है, यानी मसाला बहुत अच्छी तरह से भून गया है। अब हम इसमें उबले हुए चने डाल देंगे और चनों को मसाले में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और अब तीन से चार मिनट तक चनों को मसाले में इसी तरह से चम्मच चलाते हुए पकाएँगे। तीन से चार मिनट के बाद देखिए चनों पर मसाला बहुत अच्छे से कोट हो गया है और देखने में ही चने कितने बढ़िया लग रहे हैं। अब इसी वक्त हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक। नमक आप ध्यान से डालिएगा क्योंकि हमने मसाले में काला नमक डाला था और चनों को बॉईल करते वक्त भी नमक डाला था। तो आप अपने टेस्ट के मुताबिक नमक ऐड कर लीजिएगा। हमने यहाँ पर हाफ टी स्पून नमक डाला है और अगर आपको चाट मसाला वगैरह कम लगे तो आप इस स्टेज पर इसमें ऐड कर सकते हैं। अब नमक के बाद हम इसमें ऐड करेंगे दो उबले हुए आलू, जिन्हें हमने इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस में काट लिया है। अब आलू को भी चनों में मिक्स कर लेंगे। अब इन उबले हुए आलूओं को भी मसालेदार चनों के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि इनके ऊपर भी मसाला अच्छी तरह से कोट हो जाए। आलू डालना टोटली ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इन्हें स्किप कर सकते हैं, लेकिन चने की चाट में उबले हुए आलूओं का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है, इसलिए हमने यहाँ पर ऐड किया है। अब आप देख सकते हैं आलूओं पर भी मसाला अच्छी तरह से कोट हो गया है। बस अब हम गैस को बंद कर देंगे और इन्हें ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। थोड़ी ही देर के बाद देखिए ये चने ठंडे हो चुके हैं। अब हम इन चनों को एक बड़े बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे जिसमें हम आसानी से चाट बना सकें। और अब हम इनमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे।
अब हम सबसे पहले इसमें ऐड करेंगे एक बड़े साइज़ की प्याज बारीक कटी हुई। अगर हम गर्मा गर्म चनों में प्याज वगैरह डालते तो वो सॉफ्ट हो जाती, प्याज का जो क्रंच है वो कम हो जाता, इसलिए चनों को ठंडा करने के बाद ही आपको ये सभी चीज़ें ऐड करनी है। प्याज के बाद हम इसमें दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई डाल देंगे और थोड़े से ये फ्रेश पुदीने के पत्ते हैं, ये डाल देंगे। आप चाहें तो इन्हें काट कर भी डाल सकते हैं, हमने इन्हें साबुत ही ऐड किया है। अब ये दो मीडियम साइज़ के टमाटर हैं जिनके बीज निकाल कर हमने छोटे छोटे पीसेस में काट लिया था, ये डाल देंगे। और ये एक मुट्ठी फ्रेश हरा धनिया है कटा हुआ, ये डाल देंगे। अब ये हमने एक नींबू लिया है, इसका रस डाल देंगे। और अब लास्ट में हमने ये इमली और खजूर की खट्टी मीठी चटनी ली है, चार से पाँच टेबल स्पून ये डाल देंगे। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहें तो आप इसे स्किप कर दीजिएगा। अब इन सब चीज़ों को चनों में अच्छी तरह से चम्मच चलाकर मिक्स कर लेंगे। टमाटर, प्याज, हरा धनिया, नींबू वगैरह की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा करना चाहें तो कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये हमारी सुपर टेस्टी और बहुत ही हेल्दी चटपटी chane ki chat बनकर रेडी हो चुकी है। अब हम इसे सर्व कर लेंगे। बहुत ही मज़ेदार और मसालेदार chane ki chat बनकर तैयार हुई है। आप भी इस तरीके से chane ki chat को बनाइएगा। रमज़ान में इफ्तार के वक्त तो ये चाट बहुत ही मज़े की लगती है। तो फ्रेंड्स, आप इस चाट को बनाकर अपने फीडबैक हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और हमारे चैनल Zayka India को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।